नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूंगा एक केमिकल इंडस्ट्रीज के बारे में, और आज जिस केमिकल इंडस्ट्रीज के बारे में बात करूंगा वो देखा जाए तो एक बहुत छोटा सा कंपनी है, करीबन करीबन, अ, 2000 करोड़ का मार्केट कैप है इसका, और देखा जाए तो एक स्मॉल टाइप कंपनी है, तो बहुत छोटा कंपनी है। तो मैं इस कंपनी के बारे में डिस्कस इसीलिए करूंगा क्योंकि, अ, कंपनीज ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया और जितने सारे लोग इस कंपनीज के ऊपर निवेश कर कर रखे हैं और जितने सारे लोग इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहते हैं तो उसके लिए एक गुड न्यूज़ है, और वो गुड न्यूज़ बहुत बड़ा गुड न्यूज़ होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information, update, news के बारे में जानना है तो इस चैनल के ऊपर बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो कंपनी का जो सेक्टर है वो है केमिकल सेक्टर। अगर आप देखेंगे कि कोविड के सिचुएशन के बाद, तो कोविड के सिचुएशन के बाद, अ, जो सेक्टर सबसे ज़्यादा तेज़ी में देखने को मिला, जो सेक्टर सबसे ज़्यादा तेजी, तेज़ी में देखने को मिला वो है केमिकल इंडस्ट्रीज। तो केमिकल इंडस्ट्रीज सबसे ज़्यादा बूम पोजीशन में क्यों है? क्योंकि जो प्रोडक्ट है, जो, जो प्रोडक्ट बनाए जाते हैं केमिकल से, वो सारे प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ गया और उसके कारण केमिकल्स का डिमांड सबसे ज़्यादा हाई लेवल में हो चुके हैं। तो इसी के कारण केमिकल इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा तेज़ी में है। तो इतना छोटा कंपनी, जो कंपनी 200 में चल रहा था, आज वो 1000 के ऊपर चल रहा है। तो सोचिए कितना बड़ा बूम दिखाया, और वो भी 2 साल के अंदर अंदर। तो चलो मैं पूरा डिटेल्स डिस्कस करता हूँ। तो कंपनी कौन सा है, कंपनी का नाम कौन सा है? कंपनी का नाम है विष्णु केमिकल। तो विष्णु केमिकल के बारे में आज बात करूंगा, विष्णु केमिकल लिमिटेड के बारे में, क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है वो टोटली देखा जाए तो केमिकल्स के ऊपर है। तो केमिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं कंपनी। तो कंपनीज के बिजनेस मॉडल्स क्या है, सबसे पहले वो समझना पड़ेगा। देखिए केमिकल बहुत अलग-अलग कैटेगरीज से होते हैं। कुछ केमिकल्स, अ, देखा जाए तो अधिक सब इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जाता है, कुछ केमिकल्स पेंट बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, कुछ केमिकल्स खाने पीने का चीज़ में यूज़ किया जाता है, कुछ केमिकल टाइल्स बनाने के ऊपर, कुछ केमिकल टायर्स बनाने के ऊपर। तो बहुत सारे एग्रोकेमिकल्स के ऊपर भी केमिकल्स यूज़ किया जाता है, फार्मास्यूटिकल्स के ऊपर भी किया जाता है। उम, तो बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर के ऊपर केमिकल यूज़ किया जाता है। तो ये जो कंपनी है, तो ये कंपनी की स्पेशलिटी क्या है, तो ह-, इस कंपनी का मतलब कौन सा वो केमिकल्स बनाते हैं, तो चलो वो सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ।
अब देखेंगे तो कंपनी का सेक्टर कौन सा कौन सा है, बहुत बहुत ध्यान से देखना इस चीज़ को, क्योंकि कंपनी का जो सेक्टर है वो फ्यूचरिस्टिक है। मतलब फ्यूचर में उस सेक्टर, मतलब उस उसका जो प्रोडक्ट जिस जिस सेक्टर के ऊपर वो बनाते हैं वो हर कोई सेक्टर फ्यूचर में अच्छा खासा ग्रोथ करने वाला है। तो चलो मैं एक एक आपके सामने शेयर करता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं फार्मासिटी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज। तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में जो जितने मेडिसिन यूज मतलब बनाए जाते हैं तो उस मेडिसिन में भी केमिकल्स के जरूरत होते हैं, तो उसके ऊपर भी कंपनी प्रोडक्ट बनाते हैं, मतलब उसके ऊपर भी कंपनी प्रोडक्ट बनाते हैं। उसके बाद लेदर, आप सभी जानते हैं लेदर का डिमांड भी धीरे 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 बढ़ते जा रहा है। क्योंकि देखिए मैं एक चीज़ ध्यान से सोचता हूँ, जब मैं छोटा था तब मैं गांव में रहता था, तो तब मैं देखता था कि अ, हर घर में मतलब छोटा सा घर होता था, अ, उतना बड़ा घर नहीं होता था और मिट्टी से बना हुआ घर होता था। तो अब धीरे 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 करके वो मतलब एक मतलब कंस्ट्रक्शन का काम हो गया और साथ ही साथ देखा जाए तो अभी एक अच्छा खासा घर भी बन गया। साथ ही साथ कम मतलब हर कोई व्यक्ति चाहते हैं एक रियलिस्टिक इन जीवन जिए, तो इसीलिए वो हमेशा हर कोई प्रोडक्ट खरीदते रहते हैं। तो लेदर्स का डिमांड भी तब बढ़ गया जब लोग घर में सोफ़ा जैसे और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाना स्टार्ट किया, तो इसका भी डिमांड बढ़ गया, तो लेदर का भी डिमांड है। साथ ही साथ ऑटोमोबाइल्स, आप सभी जानते हैं ऑटोमोबाइल्स के जो पेंट्स की जरूरत होते हैं। देखिए आप कहेंगे सर ऑटोमोबाइल्स में फ्यूचर में तो ईवीज आएगा और भी बहुत कुछ आ सकते हैं। देखिए कुछ भी आए तो कम गाड़ी के ऊपर पेंट तो करना ही पड़ेगा, गाड़ी का जो जो बॉडीज है उसके ऊपर तो पेंट करना ही पड़ेगा, तो वो पेंट के ऊपर भी इस केमिकल कंपनीज प्रोडक्ट बनाते हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे तो सेरामिक्स के ऊपर भी कंपनी प्रोडक्ट बनाते हैं। तो सेरामिक्स क्या है, जितने सारे आप टाइल्स देखते हैं, टाइल्स मतलब मान के चलिए आपके घर में कोई टाइल्स लगाए होंगे, ऑफिसेस में, किसी भी जगह पे आप टाइल्स देखते हैं तो उसके लिए भी केमिकल्स यूज़ किया जाता है। उसके बाद ग्लास, देखिए ग्लास बना बनाने में केमिकल्स के बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि देखिए आप सभी जानते हैं ग्लास ट्रांसपेरेंट होते हैं। उस ट्रांसपेरेंट को चेंज करने के लिए अलग-अलग मतलब कलर देने के लिए केमिकल्स को यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे पिगमेंट एंड डाइस के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं मेटल मेटलोजिक्स के ऊपर भी काम करते हैं। साथ ही साथ कंपनी स्टील इंडस्ट्रीज के ऊपर भी काम करते हैं। तो कंपनी के जो जितने सारे सेक्टर है मुझे इसलिए खास लगा क्योंकि कंपनी में स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है। कंपनी सिर्फ इंडिया में नहीं 57 कंट्रीज को प्रोडक्ट बेचते हैं। यही कंपनी के सबसे बड़ा खासियत है। इंडस्ट्रीज कित कौन सा है, ट्वेंटी इंडस्ट्रीज है, पीपल्स कितने काम।
वन थाउजेंड प्लस कंपनीज के पीपल्स के ऊपर काम करते हैं। तो कंपनीज के पूरा डिटेल्स आपके सामने मैं अभी रख चुका हूँ, इसीलिए रख चुका हूँ क्योंकि कंपनीज के बारे में जानकारी लेना सबसे पहले जरूरी है। क्योंकि देखिए बहुत सारे प्रोडक्ट आप दिखते तो हैं आपको, मगर वो प्रोडक्ट का कंपनीज का डिटेल्स आपको नहीं दिखता। मान के चलिए आपने कोई ग्लास खरीदारी करके लेके आए, कोई टाइल्स खरीदारी करके लेके आए, तो आपको टाइल्स कंपनी का नाम दिखेगा। मान के चलिए आप कजारिया कंपनीज का टाइल्स खरीद के लेके आए, तो कजारिया कंपनी वो टाइल्स बनाते हैं, मगर उस टाइल्स बनाने, बनाने के लिए जो प्रोडक्ट लगते हैं उसका तो नाम आपको नहीं दिखेगा। तो बहुत सारे लोग कहेंगे, मैं भी आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, जो दिखते हैं वही बिकते हैं। हाँ, वो दिखते हैं वो बिकते हैं, मगर कुछ चीज़ दिखते नहीं मगर फिर भी उसका डिमांड हमेशा रहते हैं। तो उसी से जुड़े हुए इस कंपनी है, इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना। और कंपनी कौन सा गुड न्यूज़ अनाउंसमेंट किया, चलो उसके ऊपर भी बात कर लेता हूँ। कंपनी का गुड न्यूज़ क्या है, आप देख सकते हैं multi bagger, obviously multi bagger कहूँगा क्योंकि जो कंपनी 200 में चल रहा था 2 साल के अंदर अंदर 1000 तक किया, इसका मतलब आपका फंड 5 गुना कर दिया। तो इतने मल्टी बैगर तो जरूर कहूँगा। तो मल्टी बैगर यहाँ पे मैं बताना हो रहा, मैं आपको मल्टी बैगर नहीं बता रहा हूँ, द इकोनॉमिक टाइम्स के रिपोर्ट के हिसाब से इस डेटा को पब्लिश किया गया। तो मैं पूरा का पूरा क्रेडिट इस वेबसाइट को दूंगा क्योंकि एक अच्छा खासा न्यूज यहाँ पे पब्लिश किया गया। आप देख सकते हैं Vishnu chemicals announce one is to five ratio stock split. तो इसका मतलब क्या है, तो देखिए कंपनी का जो फेस वैल्यू है 10 रुपया है। कंपनी चाहते हैं अभी इसका प्राइस रेंज स्प्लिट किया जाए। स्प्लिट मतलब देखिए स्प्लिट कब किया जाता है, बोनस कब दिया जाता है, इस दोनों देने का कारण है कंपनी चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कंपनी के ऊपर निवेश करें। अगर इस कंपनी का प्राइस रेंज अभी 1800 रुपीज़ के आसपास है तो बहुत सारे लोग जो 500 रुपये लेके आ, आ चुके हैं मार्केट में, मान के चलिए वो 1000 रुपया लेके मार्केट में आया है कि एक दो शेयर खरीदारी करेंगे, तो उसके लिए इस कंपनी खरीदारी नहीं होगा क्योंकि इसके लिए आपको 1800 2000 रुपया चाहिए। तो कंपनी क्या करते हैं, उस प्राइस को ब्रेक कर देते हैं क्योंकि सस्ते दामों में अगर कोई कंपनी इसका प्राइस कर दूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा रिटेल पब्लिक उसके ऊपर पार्टिसिपेट करेगा। तो इसीलिए आप देखेंगे तो कंपनी का दस, दस का पी रेशियो मत, सॉरी दस का फेस वैल्यू था, अभी one is to five ratio मतलब इससे आप 5 से डिवाइड करेंगे तो इसका मतलब इसका फेस वैल्यू अभी 2 रुपया हो जाएगा और आपको एक के बदले 5 शेयर मिल जाएगा। तो एक के बदले 5 शेयर मतलब मान के चलिए जब कंपनी स्प्लिट करेंगे, जो डेट में स्प्लिट होगा, तो मान के चलिए तब 2000 रुपीज़ का प्राइस है। मैं एक अप्रोक्सीमेटली बता रहा हूँ, ज़्यादा भी हो सकते हैं कम भी हो सकते हैं। तो 2000 से आप 5 से डिवाइड करेंगे तो 400 के आसपास एक शेयर का कीमत आपको देखने को मिलेगा। तो जितने सारे लोग इस कंपनी के, उम, फ़ायदा उठा सक उठाना चाहते हैं स्प्लिट एंड बोनस के, तो मतलब स्प्लिट के, तो आप फ़ायदा उठा सकते हैं। फिर भी आप एक बार कंपनी की स्टडी करना, उसके बाद निवेश करना, क्योंकि कंपनी का हर डेटा पॉजिटिव में है अभी।
Return of equity, return capital employed best level में है। स्टॉक प्राइस पी रेशियो भी ठीक ठाक है। कंपनी का मार्केट कैप बहुत छोटा है, तो मैं आपको हमेशा बोल चुका हूँ हाई रिस्क कंपनी मतलब जितना रिस्क उतना रिटर्न। तो रिस्क आप ले, लेने के लिए तैयार है तो उसका रिवॉर्ड भी आपको मिलेगा, क्योंकि इस कंपनी उस तरीके से रिवॉर्ड आपको दे चुके हैं। मैं अभी चार्ट पैटर्न आपको दिखाऊंगा। Sales growth 80%, profit growth 331%, बहुत बेस्ट लेवल में है। सबसे खासियत इस कंपनी में जो लगा वो है कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स ठीक ठाक रीजनेबल लेवल में है। हाँ, एक पॉइंट्स मुझे वीक लगा वो है कंपनी का कर्जा। 65 करोड़ का इनकम तो हुआ, मगर कंपनी का एक परसेंट के आसपास कर्जा है। एक परसेंट के आसपास कर्जा मतलब बहुत बड़ा कर्जा माना जाता है। तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी हर साल में प्रॉफिट को मेंटेन किया, ऐसे नहीं कि कंपनी प्रॉफिट नहीं किया। कंपनी आपको जो रिटर्न दिया वो तो धमाका जैसा हो गया, इस, इस तरीके से रिटर्न कुछ देखने को मिला। तो कंपनी इसके इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, देखिए प्रमोटर के बाद सबसे ज़्यादा पब्लिक ही माल उठा के रखा। तो आप कहेंगे इतना शानदार रिटर्न दिया है तो डीआईएस और एफआईएस ने माल क्यों नहीं उठाया? देखिए इतने छोटे कंपनी के ऊपर और इतने हाई रिस्क कंपनीज के ऊपर वो निवेश नहीं करना चाहते। उसका फंडिंग निवेश उसी कंपनीज के ऊपर करते हैं जहाँ पे उसको पोटेंशियल ज़्यादा दिखते हैं। तो कंपनी के कॉर्पोरेट एक्शन में जाऊँ तो अभी देखिए एक बार भी कंपनी स्प्लिट एंड बोनस नहीं दिया, तो फर्स्ट टाइम दे रहा है। कंपनी डिविडेंड हर साल में एक बार करके कंपनी डिविडेंड देते रहते हैं। इसका चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ, देखिए इसका चार्ट पैटर्न आप देखेंगे तो जब से कंपनी स्टार्ट हुआ एक ही रेंज में था। कोविड के सिचुएशन में कंपनी का प्राइस था करीबन 65 रुपीज़ के आसपास। उसके बाद देखिए कंपनी धीरे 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 कंपनी कितना अठारह सौ रुपीज़ के आसपास गया। तो सोचिए कितना गुना मल्टी बैगर रिटर्न यहाँ पे कंपनी आपको जनरेट करके दिया। तो जितने सारे लोग इस कंपनीज के ऊपर डिविडेंड चाहते हैं तो ऑब्वियसली वेट करिए और अभी से कंपनीज के ऊपर शेयर खरीदारी मतलब करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी अनाउंसमेंट कर चुके हैं one is to five ratios के डेबिट स्प्लिट करने वाले हैं। इसका फेस वैल्यू अभी दो रुपये होने वाला है। तो डेट अभी तक अनाउंसमेंट नहीं हुआ, तो जब डेट अनाउंसमेंट हो जाएगा तब इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बना के दूंगा। तो मेरे इस वीडियो आपको कैसे लगा जरूर कमेंट करना। और हाँ, ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, यहाँ पे कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। तो आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरी इस वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.